नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग CRESCENT EDUCATIONCLASSES में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में जानेंगे जुलाई में आएंगी नई भर्तियां। uksssc पर कई पदों का अधियाचन पहुंचा है, तो इसलिए uksssc जुलाई में एडवर्टीजमेंट को रिलीज कर सकता है, यानी कि भर्तियां निकाल सकता है। इसके अलावा अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं दोस्तों, तो आपके लिए भी गुड न्यूज़ है, क्योंकि डिग्री कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती भी निकलेगी। इसके अलावा एलटी कोर्ट केस को लेकर क्या अपडेट है इसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हमारे द्वारा L T maths and A S O यानी कि असिस्टेंट स्टैटिस्टिकल ऑफिसर, सहायक सांख्यिकी अधिकारी, सांख्यिकी सहायक, इसका दोस्तों एक कंबाइंड बैच चलाया जा रहा है, क्योंकि इन दोनों का सिलेबस काफ़ी हद तक सेम है। तो संपूर्ण तैयारी अगर आप करना चाहते हैं तो आप हमारे संग जुड़ सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम आपको रोज़ लाइव क्लासेस दोस्तों प्रोवाइड करवाते हैं। सात से आठ, साढ़े आठ तक दोस्तों ये क्लासेस चलती हैं। रिकॉर्डेड क्लासेस की भी आपको सुविधा मिलती है। हम हर लाइव क्लास को दोस्तों रिकॉर्ड कर लेते हैं ताकि आप उसको सुविधा अनुसार कभी भी देख सकें और कितने ही बार देख सकते हैं। इसके अलावा पीडीएफ आपको मिलती है, मॉक टेस्ट का आयोजन करवाया जाता है, अप्रोप्रिएट स्टडी मटेरियल भी प्रोवाइड करवाया जाता है। तो अगर आप इस एग्ज़ाम की दोस्तों तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल भी देरी ना करें, क्योंकि आप जानते हैं कि अगर भाई सब्जेक्ट लेवल का एग्ज़ाम है, मैथमेटिक्स का एग्ज़ाम है, तो उसके लिए दोस्तों आपको एक लंबी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि एग्ज़ाम से एक महीने डेढ़ महीने पहले आप प्रिपरेशन करना शुरू करें। तो देरी ना करें, ये नीचे जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है यहाँ पर दोस्तों आप संपर्क कर सकते हैं व्हाट्सएप के माध्यम से या फिर कॉल भी कर सकते हैं। और ये दोस्तों पेड क्लासेस हैं, मैं पहले ही आपको बता दूँ, लेकिन ऑफर है मई तक, उसके बाद नहीं रहेगा। सबसे पहले दोस्तों बात करेंगे डिग्री कॉलेज में सात सौ इक्यानवे असिस्टेंट प्रोफेसरों की नियुक्ति होगी। देखिए सात सौ इक्यानवे पद, शासन ने डिग्री कॉलेज में प्राध्यापकों के रिक्त पद सात सौ इक्यानवे पदों पर नियुक्ति के लिए उच्च शिक्षा निदेशालय से प्रस्ताव मांगा है। ठीक है, राज्य में डिग्री कॉलेज में शासन स्तर से असिस्टेंट प्रोफेसरों के दो हज़ार तीन सौ ग्यारह पद मंजूर हैं। इसमें से पंद्रह सौ तीस पदों पर स्थायी असिस्टेंट प्रोफेसर तैनात है। खाली पदों पर संविदा के तौर पर थर्टी नाइन गेस्ट फैकल्टी के रूप में एक सौ तेरह, प्रांत प्रातः व संध्याकालीन के फिफ्टी सेवन व नितांत अस्थायी पदों पर दो सौ पचानवे आपके प्राध्यापक तैनात है। इस तरह डिग्री कॉलेज में स्थायी असिस्टेंट प्रोफेसरों के कुल सात सौ इक्यानवे पद खाली है और इन पर नियुक्ति के लिए शासन स्तर से प्रस्ताव मांगा गया है। इस संबंध में उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर संदीप कुमार शर्मा ने बताया कि डिग्री कॉलेज में खाली असिस्टेंट प्रोफेसर के सात सौ इक्यानवे रिक्त पदों पर नियुक्ति के लिए निदेशालय स्तर पर प्रस्ताव तैयार कर लिया गया है और यह प्रस्ताव जल्द ही शासन को भेजा जाएगा। वहां मंजूरी मिलते ही लोक सेवा आयोग को रिक्त पदों के लिए नियुक्ति के लिए अध्याचन भेजा जाएगा। तो बड़ी अच्छी खबर है, सात सौ इक्यानवे पदों के लिए दोस्तों आपको देखने को मिलेगा अधियाचन और फिर उसके बाद सात सौ इक्यानवे पदों पर उत्तराखंड लोक सेवा आयोग जल्दी भर्ती निकाल सकता है। तो अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हैं तो आप इसके लिए अभी से प्रिपरेशन करना शुरू कर सकते हैं।
इसके बाद दोस्तों दूसरी जो बहुत बड़ी न्यूज़ है वो है प्रदेश में समूह गौ के पदों पर जुलाई में खुलेंगी भर्तियाँ। आयोग के पास अब तक 1300 से ज़्यादा पदों की आई सिफारिश, यानी कि अध्याचन आ चुका है, ठीक है। कई और विभाग के अध्याचन आने का सिलसिला भी दोस्तों जारी है इस समय पर। तो आप देख सकते हैं कि अगर आप सरकारी नौकरी की तलाश में तो आपके लिए अच्छी खबर है। प्रदेश में जुलाई महीने में समूह गौ की बम्पर भर्तियाँ निकलने वाली हैं। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है, ठीक है। बेरोजगारी के लिए साल राहत भरी खबर लेकर आने वाला है। विभिन्न विभागों में देखिए कनिष्ठ सहायक, व्यक्तिगत सहायक जैसे 1300 से अधिक समूहों के पदों पर भर्ती के लिए अध्याचन विभिन्न विभागों से अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को मिल चुका है, ठीक है। और इसका अध्ययन शुरू कर दिया गया है। जिन विभागों से प्रस्ताव के संग नियमावली नहीं आई है वह मंगाई जा रही है, वहीं अन्य विभागों से भी अध्याचन आने का सिलसिला जारी है, ठीक है। लिहाजा आयोग ने तय किया है कि सभी सिफारिश आने के बाद जुलाई महीने में भर्तियाँ विज्ञप्ति जारी करेंगे। देखिए इसके पीछे शासन का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल है, क्योंकि शासन ने इस समय पर साफ-साफ विभागों से अध्याचन बहुत लेवल पर मांगे हैं। इनका यही मानना है शासन ना कि इस समय पर आप आउटसोर्स से भर्तियाँ कम करके आप खुली भर्तियाँ ज़्यादा निकालें, मतलब कि जो परमानेंट भर्ती है वो ज़्यादा निकालें। तो इसलिए शासन की ओर से भी इस समय पर थोड़ा सा विभागों के पे प्रेशर बनाया गया है और अध्याचन मांगे जा रहे हैं एक के बाद एक। तो इसलिए दोस्तों यहाँ पर आपको कई सारे अध्याचन देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए इसके अलावा तीन सौ पिचासी उम्मीदवारों की दक्षता परीक्षा तिथि बदली। देखिए यूके ट्रिपल एस सी आयोग की ओर से तीन सौ पिचासी उम्मीदवारों की देहरादून में पुलिस लाइन में चल रही सारी दक्षता परीक्षा की तिथि में बदलाव किया गया है और इनकी परीक्षा 18 जुलाई के बदले क्या होगी, आ, के बदले तीन जु, तीन अट्ठारह जुलाई के बदले ये तीन जुलाई नहीं होगा, तीन अगस्त होगा, ठीक है। और इन ओर से अट्ठाईस अट्ठारह जुलाई की दक्षता परीक्षा तिथि के तहत क्षमता में तीन सौ पचासी अधिक उम्मीदवारों को एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया। अच्छा, ये मतलब कि इनकी डेट को एक्सटेंड करने की जगह पे हो सकता है कि तीन जुलाई हो, ये अट्ठारह जुलाई से बड़े पहले तीन जुलाई हो गया होगा, ठीक है ना। तो आयोग के सचिव संतोष बड़ू ने कहा कि डाटा त्रुटि के कारण ऐसा हुआ। उन्होंने कहा कि एक दिन में चार सौ उम्मीदवारों की परीक्षा निर्धारित है, लिहाजा तीन सौ पचासी उम्मीदवारों को दोबारा प्रवेश पत्र जारी किया गया है। उनके अट्ठारह के बजाय तीन जुलाई, ठीक है, तीन जुलाई को ही दोस्तों परीक्षा होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जुलाई में दोस्तों आपका जो आयोग है वो भर्तियाँ जारी करेगा, ठीक है। और यहाँ पर आप देखिए कि जुलाई में क्या कह रहे हैं, तब तक इन पदों की संख्या 2000 से ऊपर पहुँच सकती है, ये भी आपका आंकड़ा आ रहा है। तो इसका मतलब ये है कि 2000 जुलाई तक अगर हो सकता है कि 2000 पदों के लिए आपको विज्ञापन देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा संतोष बड़े ने बताया कि सभी एक जैसी अर्हता वाले पदों के लिए एक ही विज्ञप्ति जारी की जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कुछ और भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि जैसे कई सारी भर्तियाँ दोस्तों लटकी हुई है, जैसे कि सहायक लेखाकार है, ठीक है, और भी कुछ भर्तियाँ हैं जैसे कि आपको पता ही भाई फॉरेस्टर की भर्ती लटकी हुई है, ठीक है, और lt का तो दोस्तों केट्स चल रहा है। तो इस पर से भर्तियों पर काफ़ी सवाल चल रहे हैं, लेकिन फाइनली दोस्तों ये भर्तियाँ डेफिनेटली पूरी होंगी, इसकी आप आस रखिए।
अब दोस्तों हम बात करेंगे एलटी कोर्ट केस अपडेट को लेकर। दोस्तों ये आपका एलटी कोर्ट केस है दोस्तों, ये है आपका Anidutt Joshi versus state of Uttarakhand वाला, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो कि एलटी हिंदी के लिए है दोस्तों, फिलहाल अभी कुल मिला के तेईस से चौबीस केस हैं दोस्तों इस समय पर एलटी पर पड़े हुए। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर तो आपको यहाँ पर दिख जाएगा कि 18 मई 2022 दोस्तों, यानी कि आज की डेट में दोस्तों आपकी ये इस केस की सुनवाई हो सकती है, ठीक है। तो आज दोस्तों देखते हैं कि यहाँ पर क्या आपको अपडेट देखने को मिल सकती है। इसके अलावा दोस्तों अगर यहाँ पर अगर हम इसके काउंटर एफिडेविट की बात करें तो फिलहाल अभी दोस्तों यहाँ पर इंटरवेंशन एप्लीकेशन ही दायर की गई है state of Uttarakhand through secretary of school education. बाकी दोस्तों अभी तो फिलहाल यहाँ पर कुछ भी दिखाई नहीं देता है। एक काम करते हैं, सुनीता वाले केस में चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों ये है आपका दूसरा case Sunita versus state of Uttarakhand, ठीक है। इसका नंबर है तीन सौ आठ दो हज़ार बाईस और दोस्तों ये है फिजिकल एजुकेशन यानी व्यायाम वाला केस है और यहीं से दोस्तों आपकी एलटी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पे रोक लगी थी, ठीक है। तो अगर आप देखें यहाँ पर भी दोस्तों आपको जो डेट दिखाई देगी वो आपकी 18 मई 2022 यानी कि दोस्तों आज की ही डेट आपको दिखाई देगी, ठीक है। और साथ ही साथ अगर दोस्तों हम अगर इसके आई ए स्टेटस की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों कि आपको दिखता है कि miscellaneous application with counter affidavit, ठीक है, सत्ताईस चार दो हज़ार बाईस। दोस्तों यहाँ पर सत्ताईस चार दो हज़ार बाईस को काउंटर एफिडेविट दोस्तों फाइल किया गया है, ठीक है। डेट ऑफ फाइलिंग आपको दिख रही है, यानी कि जवाब दिया, दाखिल किया गया। अब यहाँ पर इन्होंने ये नहीं बताया कि किस पार्टी ने दाखिल किया, क्योंकि यहाँ पर देखिए पार्टियाँ कई सारी हैं। अगर आप देखें तो रिस्पॉन्डेंट जो हैं वो कौन-कौन है, स्टेट ऑफ उत्तराखंड है, ठीक है। और इसके अलावा देखें तो यहाँ पर सिर्फ स्टेट ऑफ उत्तराखंड का ही जिक्र किया गया है, हालांकि इसमें कई सारे रिस्पॉन्डेंट होंगे, ठीक है। और इसके अलावा हाँ चलिए स्टेट ऑफ उत्तराखंड है, यहाँ पर आप देखिए डायरेक्टर सेकेंडरी एजुकेशन है, तीसरा आपकी पार्टी जो है वो U K triple S C of course, ठीक है। तो ये तीन पार्टियां हैं। अब इन तीनों में से किसने यहाँ पर काउंटर एफिडेविट दाखिल किया है ये नहीं है, लेकिन यहाँ पर लिखा हुआ है मिसलेनियस, तो अब कह नहीं सकते कि ये किसकी तरफ से पड़ा है, रिस्पोंडेंट नंबर वन टू थ्री किसकी ओर से पड़ा है, यहाँ पर इन्होंने कुछ भी अपडेट नहीं किया, लेकिन काउंटर एफिडेविट यहाँ पर पड़ा है, ये बात तो है। तो इसमें अब दोस्तों हो सकता है कि आज इसकी हियरिंग हो जाए, उम्मीद तो यही है। अगर इसकी आज हियरिंग नहीं होगी तो फिर इसमें फिर नेक्स्ट डेट दी जाएगी। सबसे पहले क्या होगा कि आज जो फ्रेश केसेस होंगे उनकी सुनवाई होगी, जो फ्रेश लगते हैं, एंड then उसके बाद अगर समय बचेगा तो देन इन केसेस की सुनवाई हो सकती है। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care and good bye.